आज मैं लाई हूँ गवार की फली की सब्ज़ी की रेसिपी। बहुत ही सिंपल है पर बहुत ही फ्लेवर। कई लोग गवार की फली की सब्ज़ी नहीं खाना पसंद करते हैं, पर आप इस तरीके से बनाएंगे जैसे मैंने बनाई है तो ज़रूर इसे पसंद करेंगे। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले ये 500 ग्राम जो है गवार की फली ली है। कम से कम 500 ग्राम लेंगे क्योंकि ये जब पक जाती है क्वान्टिटी में कम हो जाती है। तो ये देखिए इस तरीके की ये फली आती है, देख सकते हैं आप। तो ये हमें ले लेनी है। अब इसको हमने कुछ भी वॉश नहीं करा है, पहले हम इसे कट करेंगे उसके बाद ही वॉश करेंगे। तो ये देखिए पहले मैंने 8 से 10 फलियां जो है इस तरीके से ले लेनी है, एक बराबर में लगा लेंगे और दोनों कॉर्नर्स को देखिए इस तरीके से कट कर लेंगे। दोनों साइड से पहले कट कर लेना है। इससे क्या होता है, जो फली है एक एक करके हमें नहीं कट करनी पड़ती और बहुत आसानी से फलियाँ जो है कट हो जाती है, देख सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमें एक एक इंच की मोटाई में मैंने फली को कट कर लिया है। सारी की सारी फली जो है हमारी हो गई है कट। अब इसे 2-3 बार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे और एक छन्नी में रखेंगे क्योंकि हमें इसको तेल में फ्राई करने के लिए डालना है, तो इसलिए इसका पानी निकल जाना चाहिए। अब कढ़ाई में जो है हमने रखा है तेल, सरसों का तेल में ही इस सब्ज़ी को हम बनाएंगे, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो एक बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला है। तेल गर्म होने पे आधा चम्मच हमने डाला है मस्टर्ड सीड्स, सरसों के दाने जो होते हैं वो डाले हैं और 2 साबुत लाल मिर्च डाली हैं। दोनों चीज़ें जब चटक जाएंगी तो उसके बाद में 2 बड़े साइज़ के प्याज जिसको लंबा लंबा इस तरीके से कट कराए, देख सकते हैं आप, ये डाल दिया है। चलाएंगे, मीडियम फ्लेम पे गैस को रखा है हमने और हल्का गोल्डन होने तक जो है प्याज को भून लेना है इस तरीके से चलाते हुए। जब प्याज हमारी भून जाएगी तो उसके बाद में हम जो है फली डाल देंगे इसके ऊपर, क्योंकि इस फली में क्या होता है थोड़ा सा कड़वापन होता है। अगर आप इस तरीके से फ्राई कर देंगे ना तो इसका कड़वापन जो है वो उस फली का ख़त्म हो जाता है। तो इस तरीके से आप इसको बनाएंगे तो ये फली जो है बिल्कुल भी आपको कड़वी नहीं लगेगी। इसको जो है हमने अच्छे से मिला लिया है। उसके बाद में हम नमक डालेंगे क्योंकि इसे पकने में भी टाइम लगता है, तो नमक डाल के हम इसको पहले पकाएंगे। तो आधा छोटे चम्मच के करीब मैंने नमक डाला है और अच्छे से मिला लिया है। कवर कर देंगे, मीडियम फ्लेम पे जो है इसे पकने भी देंगे और थोड़ी सी फली जो है वो हमारी भुन भी जाएगी। तो 5 से 7 मिनट जो है मैंने ढक के इसको पकाया है फली को। तो देख सकते हैं फली का जो कलर है वो हमारा ट्रांसपेरेंट सा हो गया है, पहले से जो है कलर इसका चेंज हो गया है। 5 से 7 मिनट जो है हमने इस तरीके से इसको पकाया है। एक बार चला लिया है। अब डालेंगे मसाले। तो 1 चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, मैंगो पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, और अब मिला लेंगे। नमक हम इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि नमक हम पहले ही डाल चुके हैं। मिलाने के बाद में फिर से कवर करेंगे और 5 से 7 मिनट के लिए हम इसको फिर से ढककर पकाएंगे। अब लो मीडियम फ्लेम पे, पहले हमने मीडियम फ्लेम पे कुक करा था, अब लो मीडियम फ्लेम। तो 8 मिनट के बाद जो है मैंने ढक्कन हटाया है और फली जो है हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है। थोड़ा सा मैंने एक चुटकी के करीब जो है इसमें गरम मसाला डाला है और अच्छे से मिला लिया है। तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी और सिंपल वाली ग्वार की फली तैयार हो गई है। रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी आप इसको सर्व करें, सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो अगर आपने कभी ग्वार की फली नहीं खाई है पर आपने देखी है तो मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करेगा। और रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी करिएगा।